Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे MCA T20 CLUBS INVITATION की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से टामको वॉरियर्स वर्सेस ग्लोबल स्टार्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएगी। इसके साथ साथ असम टी ट्वेंटी, यहाँ से ओमान टी ट्वेंटी, यहाँ से रिचेलू, जहाँ पर हम लोग अच्छी खासी विनिंग करें, यहाँ से रिचेलू टी ट्वेंटी, तो यहाँ ये सारी टी ट्वेंटीज़ कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ यहाँ से आईपीएल भी जल्द ही शुरू होने वाला है, तो इसके मैचेस के वीडियोस भी आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया, इनके अगर लिंक वर्क ना कर टेलीग्राम में जाकर सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारे चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहीं पर ही आपको फाइनल अपडेट और मेन स्मॉल लीग की टीम मिलने वाली है। तो बात करें इस मैच के, तो ये मैच नौ बजकर तीस मिनट पर सुबह में यहाँ से पी एम, पी एम नहीं, ये एम यहाँ से नौ, नौ बजकर तीस मिनट पर सुबह में द किनारा एकेडमी ओवल कुआला लुम्पुर में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, बहुत ही ज़्यादा रन बनते हैं यहाँ से, शॉर्ट बाउंड्रीज है और यहाँ से इसका पूरा फायदा यहाँ से बैट्समैन उठा सकते हैं और पूरा अच्छा स्कोर बनते हुए नजर आ सकता है। एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ चालीस रन लिखा हुआ है मैंने, लेकिन इससे कई कई गुना ज़्यादा भी स्कोर बन सकता है। गुना तो नहीं कहूँगा, लेकिन इससे ज़्यादा स्कोर बन सकता है। चेजिंग रिकॉर्ड चालीस परसेंट टीम यहाँ से जीतती है, तो जो भी टीम चीज टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करना पसंद कर सकती है, क्योंकि ज़्यादातर एडवांटेज, एडवांटेज तो अभी तक देखा गया कि पहली बैटिंग करने वाले को ही मिल रहा है। बात करते हैं यहाँ से टी डब्ल्यू की, तीन मैच खेली है, एक मैच वो जीती है, दो मैच वो हारी है। तो अगली मैच, अगली मैच में वो एक जीत की तलाश में रहेगी। सुमित पुट भरे जो कि ओपनिंग करवा रहे हैं, लेकिन इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं। लास्ट मैच के अंदर एक विकेट उनको जरूर मिल, मिल गया था, लेकिन लास्ट मैच जो हुई वो वन साइडेड मैच हुई थी यहाँ से, तो वन साइडेड मैच में उनको पाँच गेंदें डालने को मिल गई आखिरी ओवर्स में, और वहाँ पर उनको एक विकेट मिल गई। तो ये नसीब से मिले हुई विकेट है, बाकी इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। तो ये आप ग्रैंड लीग वगैरह में इनको ट्राई करेंगे, स्मॉल लीग के लिए काफ़ी रिस्की होने वाले हैं। अब्दुल अजीम अब्दुल शुकूर को जरूर ट्राई कर सकते हो, बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज देगा आपको। उनतीस रन किए थे पहले मैच के अंदर और साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी जहाँ पर एक विकेट मिला था। अभी देखो इसमें कैसा है ना कि ये प्लेइंग इलेवन है, प्लेइंग इलेवन के बाहर भी कोई भी कभी भी आके खेल लेता है। यहाँ से अब्दुल शुकूर का प्लेइंग इलेवन में नाम नहीं था, यानी कि उनके पूरे क्लब में इनका नाम नहीं था, अजीम आसिम अजीम अब्दुल शुकूर, तो इनका नाम नहीं था, तो आज खेलते हुए नजर आ गए। तो ऐसे भी कोई भी प्लेयर भी ऐड होगा तो इनके स्टेज पे आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो Abdul Azeem very important pick रहेंगे। साले सेडमैन, तो ये साले कभी परफॉर्मेंस देते अच्छा कभी नहीं देते। पहली मैच के अंदर 56 किया, एक विकेट निकाला, दूसरी मैच के अंदर तीन रन, ज़ीरो विकेट ज़ीरो विकेट। तो दूसरी मैच के अंदर फेल रहे, लेकिन तीसरी मैच के अंदर एक बार फिर से अच्छा परफॉर्मेंस दिया, इकतीस मैच, इकतीस रन किए, दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट निकाला। तो एज ए प्लेयर अच्छी पिक है, यहाँ से जरूर ट्राई करेगा। Mohsin Chaman very important pick रहेंगे, मन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए सीधी पिक बनेंगे। बंदा जबरदस्त फॉर्म में चल रहा है, पिछले दोनों ही मैच से फिफ्टी प्लस का स्कोर करता हुआ आ रहा है और इस टीम की बात करें तो सबसे मजबूत प्लेयर भी लग रहा है। तो एज ए प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा ऐसा Mohsin Jaman even captainship vice captainship के लिए सही पिक रहने वाला है। शफीक शरीफ की बात करो तो अड़तीस रन की पारी खेली गई, वैसे ओवरऑल में उनके रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं। तो ये बंदे को आप सीधा विकेट कीपिंग सेक्शन से सीधा ले लीजिएगा, क्योंकि और कोई अच्छा ऑप्शन मिलने वाला नहीं आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो शफीक शरीफ हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। Sharvin Muniandy very important pick रहेगी। लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं की, लेकिन बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज कभी भी दे सकता है। अगली मैच के अंदर शायद ओवर्स भी पूरी करवा सकता है। तो ऐसे मुनियांडी इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। इनको हम ड्रॉप करके नहीं जा सकते, क्योंकि अब मलेशिया की इंटरनेशनल टीम के लिए खेलते हुए प्लेयर यहाँ से नेशनल टीम के लिए खेलते हुए काफ़ी अनुभवी प्लेयर है, कभी भी किस कंडीशन में कैसे प्लेइंग कैसे खेलना है ये अच्छी तरह से जानते हैं। ऐसे सरवीन मुंडियानी इंपॉर्टेंट पिक है, इनको ड्रॉप मत करिएगा। अनिल कुमार ठाकुर आपको बैटिंग ऑर्डर से बैटिंग सेक्शन से दिख जाएंगे, वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। पहले दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकाले हुए आ रहे हैं, लास्ट मैच के अंदर उनको विकेट नहीं मिली, लेकिन इससे अच्छी चॉइस आपको बैटिंग सेक्शन में मिलने भी नहीं वाली। तो ऐसे अनिल कुमार ठाकुर इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। बाकी माइकल मसीह इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। लास्ट मैच के अंदर दो विकेट जरूर निकाल दिए, लेकिन कंसिस्टेंसी से परफॉर्मेंस नहीं है। पहले दोनों ही मैच के अंदर इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं मिला। तो यहाँ से अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ट्राई करेगा, या फिर ग्रैंड लीग वगैरह में यहाँ से चार मेंबर पाँच मेंबर वाली लीग खेलते हो, उसमें आप ट्राई कर सकते हो माइकल मसीह को, बाकी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहे हैं। जय डोशी जो कि हर एक मैच के अंदर इतना कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं है, एक मैच एक विकेट लास्ट मैच के अंदर जरूर निकाल दिया। ये बेसिकली कहाँ से, ये बेसिकली केन्या से अंडर नाइनटीन खेले हुए हैं, लेकिन अभी ये मलेशिया की तरफ से क्लब में खेल रहे हैं, तो यहाँ से इतना कुछ खास परफॉर्मेंस अभी तक रहा नहीं है और ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। तो अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ट्राई करेगा। बाकी मैं तो बोलूँगा ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करो तो बेहतर है, स्मॉल लीग में लिए ये काफ़ी प्लेयर यहाँ से रिस्की होने वाले हैं, ये जय डोशी और यहाँ से अपूर्व कृष्णा खोएंडे दोनों। बाकी मुजम्मिल भी पहली मैच के अंदर ओवर्स नहीं की, दूसरी मैच के अंदर दो ओवर्स पूरी की। तो यहाँ से अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो मुजम्मिल के ऊपर भी आप ट्राई जरूर कर सकते हैं। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स में उनके बॉलिंग के इतने कुछ खास रिकॉर्ड्स हैं नहीं। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करें तो अनिल कुमार ठाकुर और यहाँ से आसिम अजीम दिखेंगे आपको स्टार्टिंग में। और डेथ ओवर्स की बात करें तो ऐसे जे डोसी, मुजम्मिल और यहाँ से पोर्ट भारे आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आए थे लास्ट मैच के अंदर, लेकिन यहाँ से पोर्ट बाड़े रेगुलर बेसिस पर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी नहीं करवाएंगे। तो डेथ ओवर्स में कौन गेंदबाजी करवा सकता है? डेथ ओवर्स में यहाँ से साले सेटमैन करवा सकते हैं, मुनियांडी करवा सकते हैं डेथ ओवर्स में गेंदबाजी, और यहाँ से बाकी तो अनिल कुमार ठाकुर कभी कभी कर लेते हैं, या फिर माइकल मसीह भी एक आधी गेंदबाजी कर सकते हैं। तो ये जो प्लेयर आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो इंपॉर्टेंट कौन रहने वाले हैं? इंपॉर्टेंट यहाँ से खैर एक अच्छी चॉइस है, बॉलिंग से कभी भी आपको एडवांटेज दे सकता है। फोर्टी सेवन मैचेस के अंदर सिक्सटी थ्री विकेट है। और यहाँ से डी मॉर्गन, डी मॉर्गन अगर खेले तो इनको जरूर लेके जाइएगा, शायद कल की मैच के अंदर खेलते हुए नजर आ जाए।
जी एस की बात करें तो तीन मैच खेली, तीनों ही मैच जीत के आ रही है और उसकी मेन रीजन, उसका मेन रीजन रहा यहाँ से वीरनदीप सिंह। दो ही मैच खेले, जहाँ से एक मैच के अंदर 128 128 रन किए, दूसरी मैच की बात करें तो 84 रन किए और यहाँ से बाकी रह गया था तो यहाँ से चार ओवर्स डालते हुए तीन विकेट भी निकाल दिए। तो इनके बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बता दिया था कि पहले मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स भले ही ना किए हो, लेकिन अगले मैच के अंदर आपको ओवर्स पूरी करते हुए नजर आ, आ सकते हैं। तो ये आपको बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज देगा। और इस मैच की बात करें तो इस मैच के लिए सीधी हमारी कैप्टनशिप की चॉइस रहने वाला है Virandeep Singh as a player काफ़ी अच्छी पिक रहने वाला है। मोहसन इदरीस की बात करें तो अच्छी पिक है, एज ए प्लेयर हम लोग इनको लेके जाएंगे। पहली दोनों मैच के अंदर जबरदस्त परफॉर्मेंस है, लास्ट मैच के अंदर दस रन जरूर किए, लेकिन अगले मैच के अंदर वापस एक बार अच्छा परफॉर्मेंस देता हुआ नजर आ सकता है। As a player very important pick रहेगा। फैसल की बात करो तो ओके ओके पिक रहेंगे, पहली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाल दिए, लेकिन लास्ट मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं की थी, तो यहाँ से थोड़े से रिस्की रहेंगे अभी हमारे लिए। बाकी बैटिंग से थोड़े से ऊपर आ गए, जैसे इससे पहले काफ़ी नीचे बैटिंग करवा रहे थे, तो ये आपको डिफरेंशियल चॉइस या फिर ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करो तो बेहतर रहेगा, क्योंकि ये आपको ऑलराउंडर सेक्शन में दिखेंगे I think, और ऑलराउंडर सेक्शन में हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन तो है यहाँ से आमिर खान मलिक, हर एक मैच के अंदर विकेट निकाल रहा है, अभी तक ग्यारह विकेट निकाल चुका है तीन मैच के अंदर, तो ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहा है। एज ए प्लेयर तो इंपॉर्टेंट है, इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप बहुत सारी जनता इनको बना के आ सकती है, तो एज ए प्लेयर हम लोग इनको लेके जाएंगे, इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप भी दे सकते हैं। अजब खान प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन इनको टीम अच्छी तरह से यूज़ नहीं कर रही, बैटिंग से काफ़ी नीचे भेजा जा रहा है और ओवर्स भी पूरी नहीं करवा रहे हैं। बाकी ओवर्स पूरी करवाएंगे तो यहाँ से विकेट जरूर चटका सकते हैं यहाँ से अजब खान। आप देख सकते हो दूसरी मैच के अंदर वो डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करने के आए थे, जहाँ पर दो विकेट निकाल लिए थे। तो ये बंदा कभी भी आपको बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देता हुआ कभी ना कभी आपको नजर आ सकता है यहाँ से अजय खान। इनको थोड़ा सा अगर ऊपर खेलने को मौका मिल गया, ये क्या था ना टी टेन के अंदर, यानी कि दिसंबर में टी टेन खेला गया था इनका ही मलेशिया का, तो वहाँ पर ये ओपनिंग कर रहे थे यहाँ से वीरनदीप सिंह के साथ, तो यहाँ से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी हर एक मैच के अंदर कर रहे थे। तो ये थोड़े से डिफरेंशियल तौर पर आप इनको जरूर ट्राई करेगा अजय खान, इनको लेके जा सकते हो, लेकिन थोड़े से रिस्की रहेंगे। वकार अहमद को अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ट्राई करेगा, बाकी स्मॉल के लिए थोड़े से रिस्की रहने वाले हैं। अब्दुल्ला शाहिद यहाँ से, काशिर अहमद, इनको लेने का कोई मतलब बनता नहीं है। मोहम्मद काशिर की बात करो तो एक, एक टाइम पर आप उनको ले सकते हो, क्योंकि कंसिस्टेंसी से परफॉर्मेंस नहीं दे रहे, लेकिन दो मैच के अंदर तीन तीन ओवर्स की गेंदबाजी की दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकाल लिया, तो अगली मैच में हो सकता है इनको ओवर्स दी जाए पूरी और यहाँ से विकेट चटका सकते हैं। शाइक थोड़े से इम्पो सॉरी रिस्की रहेंगे, तो इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करोगे। पवनदीप सिंह तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक है, इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप भी थोड़ा सा रिस्की खेलो तो इनको दे सकते हो एक आधी टीम के अंदर पवनदीप सिंह को, तो ये इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। स्टार्टिंग में कौन डालेगा? स्टार्टिंग में पवनदीप सिंह और यहाँ से आमिर खान डालेंगे, और डेथ ओवर्स की बात करो तो पी सिंह, आमिर खान और यहाँ से वी सिंह डालेंगे। तो ये तीनों ही बॉलर्स जो है हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़े रहना। चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रहने वाली है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं।
विकेट कीपिंग सेक्शन में एस शरीफ रहेंगे और कोई अच्छी ऑप्शंस नहीं है। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो ऐसे मोहसिन जमन, ठाकुर और यहाँ से इदरीस को मैंने लिया हुआ है। बाकी अच्छे ऑप्शंस इतना कुछ खास नहीं है। डोसी वगैरह को आप थोड़ा सा रिस्की खेलो तभी ट्राई कर सकते हो। पोर्ट पर यहाँ से ओपनिंग करें तो इनको अपनी नज़र में जरूर रखिएगा। ऑलराउंडर सेक्शन में वी सिंह है, ए खान मलिक यानी कि आमिर खान मलिक है। ऐसे मुनियांडी को मैंने लिया हो जो कि काफ़ी रिस्की रहने वाला है। आप अगर सेफ जाना चाह रहे हो तो मुनियांडी की जगह पर यहाँ से माइकल मसी को ले सकते हो, यहाँ से फैसल को ले सकते हो, यहाँ से अजैब खान को ले सकते हो। आप इन किसी भी प्लेयर को ले सकते हो, लेकिन मैं मुनियांडी के साथ ही जाऊँगा। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो साले सेडमैन, यहाँ से मोहम्मद काशिर और यहाँ से पी मोहम्मद, ये तीनों पी सिंह सॉरी, ये तीनों ही बॉलर्स रहने वाले। बाकी और कोई अच्छे ऑप्शन है नहीं। खैर वगैरह खेले तो खैर इनको लेके जा सकते हो। तो ये कुछ टीम इस तरह से हो सकती है। वी सिंह कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन हमारे एम जमन रहने वाले। आप क्या कर सकते हो, ये इसको रोटेट भी कर सकते हो, दोनों ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। रिस्क लेना चाह रहे हो तो किसके ऊपर ले सकते हो, यहाँ से अब्दुल शकूर पे ले सकते हो, मुनियांडी पे ले सकते हो। आमिर खान तो ज़्यादातर पब्लिक के यहाँ से कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप होने वाले हैं, तो इनको भी ट्राई कर सकते हो। तो कुछ इस तरह से टीम रहेगी, लेकिन याद रहिए ये डेमो टीम है, फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच करके दे दिया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाय, जय हिंद, जय भारत।